घबराने की कोई जरूरत नहीं। मेरे बेटे की एंट्री मतलब इन बदमाशों को डिसेंट्री।
खुद को समझता क्या?
क्या घोषित कर दिया pushpa 2 को हिट? कैसे pushpa 2 की स्टोरी pushpa the rise से भी ज्यादा रोमांचक होगी? क्या pushpa 2 todh degi sare pichli records? क्या pushpa 2 इस साल बॉक्स ऑफिस की सबसे बड़ी हिट फिल्म बनने में कामयाब होगी? pushpa the rise के हिट होने के बाद मानो सभी एक्टर्स allu arjun के दीवाने हो गए हैं। pushpa और allu arjun के सभी फैंस pushpa 2 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। pushpa ने बॉक्स ऑफिस पर जैसा धूम मचा दिया हो, फिर चाहे वो इंस्टाग्राम हो या फेसबुक, यूट्यूब हो या टिकटॉक, हर जगह सभी pushpa के डायलॉग्स का ही गुणगान कर रहे हैं। pushpa फिल्म ने सिर्फ Tollywood और बॉलीवुड में ही धूम नहीं मचाई है, मगर वीडियोस में भी सभी pushpa के डायलॉग्स के दीवाने हुए जा रहे हैं। यहाँ तक कि allu arjun की एक्टिंग के भी मोहताज बन गए हैं। सभी की जुबान पर झुकेगा नहीं साला की धुन और दिलो दिमाग में allu arjun की एक्टिंग सवार है। pushpa फिल्म में सभी किरदारों का अपना एक अलग ही अंदाज है और सभी की अपनी एक अलग ही अदा है, जिस वजह से ये फिल्म और भी ज्यादा मजेदार लगती है। बहुत साल पहले जब आंध्र प्रदेश में रेड सैंडलवुड की स्मगलिंग की हेडलाइंस न्यूज़पेपर्स में छपी थी, तभी Sukumar जी ने छह महीने ये टॉपिक पर रिसर्च की थी और उन्होंने इस विषय को लेकर एक वेब सीरीज बनाने का सोचा था, मगर बाद में बहुत विचार के बाद उन्होंने इसे फिल्म के रूप में रिलीज करने को ही ठीक समझा। Rashmika Mandanna और allu arjun हमें pushpa the rise में लीड रोल में दिखाई दे रहे हैं। pushpa the rise के लिए रश्मिका ने टू सी आर लिया, मगर pushpa के इतने हिट होने के बाद और pushpa को जनता से इतना प्यार मिलने के बाद रश्मिका ने pushpa 2 the rule के लिए पचास परसेंट बढ़ाकर तीन करोड़ की मांग की है। फर्स्ट पार्ट में हमने ये देखा कि कैसे pushpa राज नाम के एक मामूली आदमी, एक मामूली मजदूर से रेड सैंडलवुड की स्मगलिंग का हेड बनता है और फिल्म के आखिर में हम करप्टेड ऑफिसर भंवर सिंह शेखावत और pushpa की दुश्मनी की शुरुआत देखते हैं। pushpa फिल्म के इस रोमांचक एंड से यही मालूम पड़ता है कि pushpa में तो हमें बस भंवर सिंह शेखावत और pushpa के बीच दुश्मनी की आग देखने को मिली, मगर सेकंड पार्ट में हमें उसके आगे का धमाका देखने मिलेगा और शायद बॉक्स ऑफिस में pushpa 2 फिल्म की सक्सेस का धमाका भी देखने मिले। pushpa फिल्म के डायरेक्टर Sukumar जी ने pushpa 2 से कुछ सीन्स की शूटिंग pushpa के टाइम ही शुरू कर दी थी, मगर pushpa फिल्म के इतने सक्सेस के बाद उन्होंने pushpa 2 की फिर से पूरी शूटिंग करने का सोचा है और ये जाहिर किया है कि वो पार्ट टू की शूटिंग फिर से शुरुआत से करेंगे। pushpa 2 की रीशूटिंग शुरू हो चुकी है इस साल के ही फरवरी महीने से। pushpa 2 को थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा और उसकी रिलीजिंग डेट सत्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस बताई जा रही है। और अगर यही सब कुछ प्लान के मुताबिक चलता रहा तो डायरेक्टर Sukumar ने pushpa के सीक्वल को सोलह दिसंबर दो हज़ार बाईस को पांच अलग भाषाओं में रिलीज करने का सोचा है। pushpa 2 फिल्म का प्रीमियर दिसंबर में होता है तो ये फिल्म ओ टी टी पर जनवरी दो हज़ार तेईस में देखने को मिलेगी।
pushpa फिल्म में allu arjun को श्रेयस तलपड़े ने आवाज़ दी है और उनके डायलॉग इतने बेहतरीन अंदाज में बोले हैं कि ऐसा लग ही नहीं रहा है कि वो मूवी डब्ड है। pushpa फिल्म के वैसे तो सभी डायलॉग्स में दम है, मगर pushpa नाम सुन के फ्लावर समझा क्या, फायर है मैं फायर, ये डायलॉग की बात ही कुछ और है। और असल में ये डायलॉग जब श्रेयस डब करने के बाद घर गए तो उन्हें लगा कि इस डायलॉग को वो और भी बेहतरीन कर सकते हैं। उन्हें ये डायलॉग पढ़कर ऐसा लगा कि इसमें कुछ बात है और ये लाइन ऐसे ही नहीं जाननी चाहिए। तो अलग दिन वो फिर जब स्टूडियो गए तो उन्होंने डायरेक्टर से कहा कि उन्हें ये डायलॉग रीडू करना है और आज ये एक आइकॉनिक लाइन बन चुकी है। pushpa फिल्म की अगर तारीफ करने बैठे तो न जाने कितना वक्त लग जाएगा, आखिर फिल्म है भी उतनी ही ज़बरदस्त। pushpa फिल्म के डायलॉग्स बोले या उसके सॉन्ग्स, सभी लाजवाब है। पर क्या pushpa 2 में भी हमें उतना ही मज़ेदार डायलॉग्स मिलेंगे जो पूरे इंस्टाग्राम की रील सेक्शन को अपने कब्जे में कर लेगा? क्या हमें pushpa 2 के सॉन्ग्स में भी वो अतरंगी पार मज़ेदार डांस स्टेप्स मिलेंगे? चलिए इसके जवाब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।